नमस्कार दोस्तो अचके इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इस्ट्वेंगल FC के संपर्क में तो फ्यूचर प्लानिंग इस्ट्वेंगल FC का क्या हो सकता है कौन से लीग में इस्ट्वेंगल FC management खेन लेके तियारी कर रही है और कौन से players को sign करवाने वाली है इस्ट्वें और बहुत सारे इंवेस्टर्स के साथ बात्चीत चालू है बहुत सारे प्लियर्स के साथ बात्चीत चालू है लेकिन दोस्तों जैसे कि अभी स्रीस सिमेंट के पास इस पूर्टिंग राइट है उसके वज़े से इस्ट पंगल फसी मैनेजमेंट अभी कुछ भी चीज ओफी है कि अगले सीजन वो इंडिया में जो छोटे मोड़े टूर्णामेंट्स होने वाले हैं उसमें पार्टिसिपेट करेंगे जैसे कि कलकड़ा फुटबॉल लीग और दोस्तो आइफ़े सील्ट और उसके बाद डुड़ान कप और अगर सूपर कप होता है तो उसमें भी पार्टिसिपेट करने वाली है और दोस्तो छिपेट ही नहीं बलकि इन सारी टूर्णामेंट्स को इश्टिवंगल nofc जीतना भी चाती नहीं तो जीतने के लिए East Wingal FC Management ने अभी से तयारी शुरू कर दिया है लेकिन मैं एक बार फिर से क्लियर कर देता हूँ कि Sporting Right East Wingal FC Management के पास नहीं है जिसके वज़े से अभी East Wingal FC Management काफी ज़्यादा मजबूर है लेकिन दोस्तों East Wingal FC Management को पता है ये सीजन खतम होते ही सीरी सिमेंट के साथ कोंट्रैक्ट खतम हो जाएगा और हम बिल्कुल फ्री हो जाएगा और बहुत सारे साइनीज देखने को मिलेगा तो मैंने आप सभी को पिछले वीडियो में बताया भी था बहुत सारे इंडियन प्लेयर्स अभी टार्गेट में है इस्ट व corrupt sc management के तो उसके बारे में मैं बात नहीं करूँगा लेकिन अभी जो अप्डेट है इस टोन्या ओ सिको लेकर वो ये है कि इस्ट प्हाइंगल फ्रीम मैंशिमेंट जो है क्योंकि हर प्लियर अपना future को बचाना चाता है तो इसलिए कोई भी प्लियर दो तीन मैने के लिए साइन नहीं करना चाता है अल्मॉस्ट दो से तीन साल का contract अगर उनको मिलता है अच्छा अच्छा प्रदर्शन करते हैं तो इस्ट वेंगल FC का जो दो सीजन से प्रदर्शन अच्छा नहीं हो रहा है उसके वज़े से कॉंट्राक्ट भी हो सकता है क्योंकि बहुत सारे प्लियर्स को पिछले दो सीजन से लोन पर और साथी तो दोस्तो इसीलिए इस्ट वेंगल FC मैनेजमेंट अपने प्लियर्स को दो तीन साल का कॉन्टराक्ट उनका पर दोड़र्शन काफी जादा अच्छा हुआ है क्योंकि प्लियर्स का जो कॉंबिनिशन है वो काफी अच्छा से है तो इसलिए East Bengal FC Management भी वही चीज अपने plan में implement कर रही है तो East Bengal FC Management अपने players को 12 साल का contract offer करेगी जैसे sporting right East Bengal FC management के हाथ में आता है वैसे ही और बहुत सारे local Bengali players को East Bengal FC management sign कर वाएगा छोटे मोटे टूंडामेंट्स के लिए तो दोस्तों ये बात मैं आपको clear कर देता हूँ local Bengali players से मेरा मतलब है जो संतोज trophy में खेल रहे हैं Bengal को represent कर रहे हैं उन सारे players को sign कर वाएगा East Bengal FC management मैंने आप सभी को बताया था चार player target में है लेकिन अभी जो update है 6-7 player target में East Bengal FC management के कि उनको अगले season को sign कर वाएगा East Bengal FC management तो आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं Antonio Lopez Habas को लेकर तो दोस्तों ATK Mohan Magan FC के most successful coach Antonio Lopez Habas सुना जा रहा है कि अगले season से हमें फिर से ISL में दिखेंगे और कौन से team का head coach बनेगा Antonio Lopez Habas अभी तक इसके बारे में कुछ भी update नहीं है लेकिन ये update है कि दो team में बहुत जादा interested है Antonio Lopez Habas को अपने team में sign करवानी के लिए तो दोस्तों वो दो टीमों का नाम तो पता नहीं चल रहा है लेकिन ये बात बिल्कुल पक्का है Antonio Lopez Habas ISL में back करेंगे अगले season से तो वो दो team कौन से होगा ये बात बिल्कुल पक्का नहीं है लेकिन पता चल रहा है कि वो दो टीमों को coach का काफी ज़र्दा जरूरत है तो आप अंदाजा लगा सकते हो कि आएसल में वो दो टीम कौन सा है जिनको कोच का काफी ज़र्द जरूरत है आप कॉमें शेक्सेन पर मुझे जरूर बताना तो चलिए दोस्तों फिलाल ये वीडियो में इतना ही था आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा और अच्छा लगा तो प्लीज लाइ हैं अपने दूसरे वीडियो में